नमस्कार साथियों, मैं डॉक्टर सुरेश परिहार, मानसिक स्वास्थ्य नशा मुक्ति विशेषज्ञ एवं साइकोलॉजिकल काउंसलर, आप सभी का इस वीडियो में स्वागत करता हूं। साथियों, आज की वीडियो भी मानसिक जाले के नाम से मैंने जो वीडियो बनाई थी, जिसमें बहुत से नेगेटिव और पॉजिटिव विचारों के बारे में बताया था, वैसे ही एक खास प्रकार के विचारों के पैटर्न के बारे में है, जिसको कहते हैं फिल्टरिंग। ये कैसा मानसिक जाला है, आइए इस पर हम चर्चा करें। साथियों, फिल्टरिंग नाम के जो पैटर्न हैं गलत विचारों का, इसमें क्या होता है कि एक इंसान जिसके चारों ओर बहुत सारी खुशियों की बातें हैं, यानी खुशियां हैं, और बहुत सारी जो नेगेटिव बातें भी है जिससे उसको udaasi सी भी महसूस होती है, लेकिन वो उस पूरे उसके जीवन में से सिर्फ और सिर्फ नेगेटिविटी को ही, यानी udaasi भरी बातों को, udaasi भरी जो सिचुएशन है उसको ही देख पाता है, खुशियों की बात को वो नहीं देख पाता। यानी किसी इंसान के जीवन में खुशियां भी है, हैप्पीनेस भी है, पॉजिटिविटी भी है, और उसके जीवन में नेगेटिविटी भी है। पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों प्रकार की चीज़ों उसके माइंड में जाती है, लेकिन माइंड के अंदर उसके मानसिक जालों का, उसके विचारों का एक ऐसा पैटर्न बन गया है, उसका बिलीफ सिस्टम एक ऐसा बन गया है जिसकी वजह से उसको उसके जीवन की सिर्फ और सिर्फ जो नेगेटिव बातें हैं वही दिखती है। एग्जाम्पल मैं अभी आपके सामने रखता हूँ। साथियों, एक ऐसा इंसान था जिसके चार संतानें थी और वो चारों संतानें बहुत अच्छे से काम कर रही थी। आईएएस ऑफिसर भी थे, पुलिस में भी थे, आईपीएस थे और बहुत अच्छे से वो वर्क कर रहे थे। किसी दूसरे उसका जो दोस्त था उसने उससे पूछा कि और सुना क्या हालचाल है, घर पे सब अच्छे हैं? वो कहते जी क्या बताएं, क्या अच्छे हैं, कुछ भी अच्छे नहीं हैं, बस ज़िंदगी काट रहे हैं, बस कट रही है, चल रही है। कहते जी कैसे अच्छे नहीं है, तेरे घर पे तो सब कुछ है, अच्छा तेरा वो है घर है और सारी सुख सुविधाएं तेरे घर के अंदर, गाड़ी है, है ना, सब कुछ है, पैसों की कोई तंगी नहीं है, तेरे जो बच्चे हैं वो बहुत अच्छे से काम कर रहे हैं और बहुत अच्छे से वो आगे बढ़ रहे हैं, वो अच्छी पोस्ट पे जॉब लगे हुए हैं, घर में बहुत सारा पैसा आ रहा है, हर प्रकार की सुविधा है, फिर भी तू इतना उदास क्यों रहता है? वो कहते हैं यार कुछ भी नहीं है, इन सारी चीज़ों का जो है ना वो कोई मतलब नहीं है, है ना, क्योंकि जो मेरे बच्चे हैं उनकी शादी नहीं हो रही।
और देखो, जब मेरे बच्चों की शादी नहीं हो रही तो मैं जी कर भी क्या करूँ? मैं अगर इधर उधर आसपास में कहीं भी मैं जाता हूँ तो लोग मुझसे ये पूछते पूछते हैं कि आपके जो बच्चे हैं उनकी जो है शादी होगी या नहीं होगी, तो मुझे बड़ा बेशर्मी का सामना करना पड़ता है। मुझे ऐसे लगता है कि इसके अंदर कमी मेरी ही है और मेरी वजह से भी मैं उनकी शादी नहीं कर पाया हूँ। तो सब कुछ है लेकिन शादी नहीं हुई है, उसकी वजह से मैं बहुत उदास रहता हूँ। ये बात उसने अपने जो जिगरी उसका दोस्त था, जो खास दोस्त था, उसको उसने बताई। तो इस परिस्थिति के अंदर वो जो इंसान है जिसके पास सब कुछ है, उसके ज़िंदगी में पॉजिटिव बातें भी है, नेगेटिव बातें भी है, लेकिन उससे वो सिर्फ और सिर्फ उसके माइंड के अंदर वो सिर्फ नेगेटिव जो बातें हैं उन्हीं को वो एक्सेप्ट कर रहा है। अब इस पूरे प्रोसेस को, उसकी जो ज़िंदगी है उसको हम अब CBT मॉडल पर अगर डालें तो उसके अंदर इस प्रकार से निकल के आता है कि उसके अंदर अपने आप ऑटोमेटिक जो thoughts हैं, ऑटोमेटिक नेगेटिव thoughts हैं, वो क्या आती है, उसका रिकॉर्डेशन सबसे पहले किया जाता है। तो उसके दिमाग में यही आती है कि मेरे जो उसकी जो जो चारों संतानें थी वहाँ उनकी शादी नहीं हुई, उससे रिलेटेड बहुत सारी उसकी thoughts आती है। फिर उसकी वजह से उसको कैसा फील होता है, कैसा महसूस होता है, उसका रिकॉर्डेशन किया जाता है। और क्योंकि उसको जब नेगेटिव thoughts आती है तो नेगेटिव फीलिंग भी उसको होती है, उसको udaasi का सा महसूस होता है, उसको गिल्ट का महसूस होता है और उसको चिंता भी होती है, पता नहीं कल को क्या हो जाएगा, अगर कल को मेरे साथ में कुछ घटना हो गई तो इनका क्या होगा, ऐसा भी उसको महसूस होता है और उसी के अनुरूप उसका behavior हो जाता है। हम उसको डिस्प्यूट के नाम का जो कॉलम है, ये जो मैं बात कर रहा हूँ ये CBT की जो एक पूरी वर्कशॉप है, सीट मैंने आपको प्रोवाइड कर दी है पहली जो सेकंड नंबर जो वीडियो थी, नहीं थर्ड में, उसमें तो उस वर्कशॉप से मैं आप सबको ये बात कर रहा हूँ। डिस्प्यूट में हम उनके साथ में ये कहते हैं कि जी आप जो चीज़ सोच रहे हो, ठीक है, उसको हम रियलिटी जो प्लेटफॉर्म है उस पर जांचते हैं, यानी वो बातें कितनी सही है या कितनी गलत है। आप जो बात कर रहे हो उस चीज़ का कितना प्रमाण है कि उनकी शादी नहीं होने की वजह से आपकी ज़िंदगी बहुत ज़्यादा ख़राब हो गई है। फिर दूसरा, उनको इस बात का, इस बात तक लेके जाया जाता है कि आपकी जो लाइफ है उसके अंदर पॉजिटिविटी कितनी है और नेगेटिविटी कितनी है। पॉजिटिव पॉइंट्स ढूंढे जाते हैं और नेगेटिव पॉइंट्स ढूंढे जाते हैं। फिर उनको उसकी लाइफ का जो पूरा एक जो सिनेरियो है वो दिखाया जाता है और उसका जो इफ़ेक्ट है वो फिर नोट किया जाता है। तो इस प्रकार से ये CBT का एक आपको मैंने एक जो थॉट डिस्टॉर्शन जिसको कह, कहते हैं, गलत जो अपने दिमाग में जाले बन जाते हैं, मानसिक जाले जिसको मैं कहता हूँ, उसकी मैंने आपसे चर्चा की। आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको आप लाइक कीजिए, हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन भी दबाइए। हमसे जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।